Welcome my very very precious Leos. Leos, ये आपकी February की लव रीडिंग है और इस रीडिंग में सबसे पहले हम आपकी लव लाइफ की जनरल एनर्जीज़ को देखेंगे कि आप अपनी लव लाइफ में क्या फील कर रहे हैं, क्या चीज़ें हो सकती हैं और कौन लोग दिख रहे हैं आपकी लव लाइफ में। उसके बाद हम आपकी लव लाइफ का पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर और आउटकम देखेंगे और उसके बाद में हम यूनिवर्स की गाइडेंस लेंगे आपकी लव लाइफ के लिए लियोज। ओके, और थ्रू आउट द रीडिंग इस चीज़ का बहुत ही अच्छे से ध्यान रखिएगा कि जितना आप रिलेट कर पा रहे हैं उतना ही खुद पे लें, जितना आप रिलेट कर पा रहे हैं। अगर आप किसी बात से ट्रिगर हो, हो जाते हैं या फिर अगर इस रीडिंग से आप सहमत नहीं हैं तो it's okay, ये एक जनरल रीडिंग है और, um, यस, तो ट्रिगर होने की ज़रूरत नहीं है because ये रीडिंग्स मैं आपकी हेल्प करने के लिए बनाती हूँ। और, um, अगर आपकी हेल्प नहीं हो रही है, ऊपर से आपका मूड ख़राब हो रहा है, तो आपको बिल्कुल भी देखने की ज़रूरत नहीं है। ओके, सो चलिए शुरू करते हैं। तो first we have ace of cups and उसके बाद है seven of swords. Ace of cups बताता है कि बहुत ही ज़्यादा इमोशंस हैं आपके अंदर और आप उन इमोशंस से कभी-कभी भागने की कोशिश करते हैं और February में आप काफ़ी ज़्यादा इमोशनल फील कर रहे हैं। I think आप किसी पर्सन के लिए इमोशनल फील कर रहे हैं, पर आपको ये भी फीलिंग आ रही है कि ओ my God, मुझे शायद इतना इमोशनल नहीं होना चाहिए, शायद मुझे, अ, इतना वनरेबल नहीं होना चाहिए। तो इट्स, इट्स मोस्टली लाइक कि ये फीलिंग ऐसी है, अ, लियोस कि आप किसी के लिए फीलिंग्स रख रहे हैं, you know, आप किसी के लिए बहुत ही ज़्यादा इमोशनल फील कर रहे हैं, बट आपको थोड़ा सा डर लग रहा है इतने ज़्यादा इमोशंस रखने में। आपको ऐसा लग रहा है कि पता नहीं मुझे इतना इमोशनल होना चाहिए या नहीं इस पर्सन के साथ में, पता नहीं मुझे इस पर्सन पे ट्रस्ट करना चाहिए कि नहीं। तो थोड़ा सा अपने इमोशंस को आप कंट्रोल करने की कोशिश कर सकते हैं, स्पेशली February के स्टार्टिंग में। उसके बाद हमारे पास चैरियट है और, uh, टेन ऑफ सॉर्ड्स है। यहाँ पे फॉर श्योर पास्ट में आपने एंडिंग्स देखी है अपनी लव लाइफ में, पास्ट में कुछ ख़राब चीज़ें हुई होंगी, पास्ट में कुछ प्रॉब्लम्स आई होंगी, बट आप बहुत ही ब्यूटीफुली उन सारे नेगेटिव थॉट्स से या नेगेटिव पैटर्न से निकलते हुए दिख रहे हैं। आपकी लव लाइफ बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिवली आगे बढ़ते हुए दिख रही है। यहाँ पे चैरियट है जो कि बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव है। ओके, तो सब कुछ, अ, अभी, अ, February में बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव मूवमेंट एक लव लाइफ में क्रिएट होता हुआ दिख रहा है। तो कुछ पॉजिटिव चीज़ें आप एक्सपीरियंस कर सकते हैं। एंड स्पीकिंग अबाउट पॉजिटिव, यहाँ पे सिक्स ऑफ पेंटिकल है और यहाँ पे फाइव ऑफ पेंटिकल है। ऐसा लग रहा है कि February में आप किसी पर्सन को मिस भी कर रहे हैं, इवन दो आप नेगेटिव फीलिंग्स से निकल रहे हैं, बट आप मिस कर रहे हैं। आप, अ, you know, अपनी लव लाइफ में किसी कंपेनियन को मिस कर रहे हैं, आप उस फीलिंग को मिस कर रहे हैं, रिलेशनशिप की फीलिंग को। यहाँ पे आपका बहुत ज़्यादा मन कर रहा है स्पेशली February के स्टार्टिंग में कि लव लाइफ में कोई होना चाहिए या फिर जिस पर्सन को मैं मिस कर रही हूँ वो पर्सन लाइफ में होना चाहिए। और, अम, आप उस रिलेशनशिप की क्रेविंग को क्रेव कर रहे हैं आप रिलेशनशिप के लिए, you know, आप उस इक्वल गिव एंड टेक के लिए क्रेव कर रहे हैं, आप कॉल का किसी के वेट कर रहे हैं या किसी के साथ रिलेशनशिप में जाने का वेट कर रहे हैं। Are you getting me? तो यहाँ पे डिज़ायर है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग डिज़ायर है किसी के साथ रिलेशनशिप में आने की। और ज़रूरी नहीं हो कि किसी, ज़रूरी नहीं है कि किसी पर्टिकुलर पर्सन के लिए आप ऐसा फील करें। ओवरऑल आप अपनी लव लाइफ में फ़ील कर रहे हैं कि कोई ऐसा पर्सन होना चाहिए जिससे मैं बात करूं, जिससे मैं मिलूं, जिससे मैं फी जिसके साथ मैं अपनी फीलिंग्स को एक्सचेंज करूं। तो ऐसा थोड़ा सा मन कर रहा है, थोड़ा सा खालीपन फील हो सकता है, बट it's normal. हम जब कभी कभी नो कॉन्टैक्ट में रहते हैं या फिर हम सिंगल रहते हैं या फिर लाइफ में कोई होता नहीं है या किसी से बातें नहीं होती हैं, तो ये बहुत ही बेसिक से इमोशंस हैं जो आप फील करते हुए दिख रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे डेविल की एनर्जी है और द हाई प्रीस्टेस की एनर्जी है। आ, किसी डेविल की एनर्जी के कारण आप परेशान हैं। और डेविल मतलब क्या होता है? डेविल मतलब होता है कि किसी के लिए आप हो सकता है बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड हो, किसी के लिए आप you know बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स रखते हों, किसी से आप बहुत ज़्यादा अटैच हों, और क्योंकि वो फीलिंग्स और वो जो आपके स्ट्रॉन्ग डिज़ायर्स हैं वो आपको रिटर्न में वहाँ से कुछ मिल नहीं रहा है, इसीलिए भी शायद हो सकता है कि आप थोड़े से परेशान लग रहे हों। तो यहाँ पे डेविल है जो किसी के साथ में स्ट्रॉन्ग बॉन्ड भी बताता है, ऑब्सेशन भी बताता है, कई बार को डिपेंडेंसी भी बताता है कि किसी के बिना हमारा चल नहीं पा रहा है, you know. और डेविल कई बार कनेक्शन में थर्ड पार्टी सिचुएशंस भी बताता है, तो इन सम केसेस आपके लिए हो सकता है कि ये भी चीज़ पॉसिबल हो कि किसी थर्ड पार्टी सिचुएशन से आप डील कर रहे हो और इसीलिए आप थोड़े से सैड लग रहे हो। बट यहाँ पे डेविल है तो डेविल ये बता रहा है कि किसी के लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग डिज़ायर रख रहे हैं आप। और डेविल एक्चुअली द लवर्स का अपोजिट होता है। द डेविल कार्ड और the lovers card almost similar होते हैं। और इस चीज़ को मैं और ज़्यादा अच्छे से आपको एक्सप्लेन करना चाहती हूँ, तो लेट्स फाइंड आउट हम इस डेक में जो ट्रेडिशनल डेक है इसमें हम डेविल और लवर्स को देखते हैं। तो आपको मैं आपको बताऊँगी कि एक्चुअली आप क्या फील कर रहे हैं या फिर क्या हो रहा है February में, आप ज़्यादा बेटर तरीके से समझ पाएंगे, right? Okay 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 okay, कहाँ गया the lovers? Hmm, okay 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 okay. अब देखिए द डेविल का कार्ड और द लवर्स का कार्ड ट्रेडिशनल टैरो डेक में, ये देखिए यहाँ पे द लवर्स है और यहाँ पे द डेविल है, बहुत ही सिमिलर एनर्जीज है। तो जहाँ पे बहुत ज़्यादा जब प्यार रहता है, इंटेंस लव किसी के लिए फील होता है, तो वहाँ पे डेविल के आने के भी चांसेस बहुत ही ज़्यादा होते हैं। तो यहाँ पे हम इलेटेड फील कर रहे हैं लव में, बहुत ही अच्छा फील कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा इमोशनली अच्छा फील कर रहे हैं। पहले पहले प्यार का जो एहसास होता है वो द लवर्स होता है।
बट ये कनेक्शन या ये जो लवर्स, ये अनकंडीशनल जो लव है वो कई बार डेविल में चेंज हो जाता है। कैसे डेविल में चेंज होता है? जब आप किसी से अनकंडीशनली लव कर रहे हैं बट आपका लव और अटैचमेंट इतना ज़्यादा गहरा हो गया है उस पर्सन के लिए कि आप उसे let go नहीं कर पा रहे, पूरी लाइफ उस पर्सन के ऊपर डिपेंड कर रही है। तो यहाँ पे ये देखिए, ये चेन है, किसी चेन से आप बने बंधे हुए हैं। तो ये जो प्यार वाली अच्छी फीलिंग थी, ये जो सुंदर सी लव वाली फीलिंग थी, वो डेविल में चेंज हो गई क्योंकि शायद हम जेलस हैं या फिर हम ऑब्सेस हैं, हम कोई चीज़ लिमिट से ज़्यादा कर रहे हैं। या फिर डेविल की एनर्जी तब भी आती है जब आप अपने पर्सन के साथ में बहुत ही अच्छे लव रिलेशनशिप में रहते हैं बट कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन आ जाती है, आपके पर्सन कहीं और अटैच हो जाते हैं। तो ये सारी इमोशन है जो आप फील करते हुए दिख रहे हैं। तो आप में से कुछ लोग क्लासिक इस चीज़ में स्टैंड कर रहे हैं जहाँ पे डेविल एनर्जी एग्जिस्ट करती है आपकी लाइफ में। अब डेविल एनर्जी के साथ में the high priestess आया है। द हाई प्रीस्टेस आपका ये फीलिंग्स बता रहा है कि आपको पता नहीं है कि आपकी लव लाइफ से डेविल कब जाएगा। अगर आपने um, किसी पर्सन से मूव ऑन भी कर लिया है, अगर आप इस सिचुएशन में भी हैं जहाँ पे आपका कोई रिलेशनशिप पास्ट में ख़त्म हुआ है, आपने उस पर्सन से मूव ऑन कर लिया है, तो इन that case devil बताते कि अभी भी उस पर्सन की एनर्जीज आपकी लाइफ में एग्जिस्ट कर रही है। जैसे कि आपको इरिटेशन हो रही है उस पर्सन से, आपको गुस्सा आ रहा है उस पर्सन पे, आप रिवेंज मोड में आ गए हैं। तो ऐसी भी फीलिंग्स आपके लिए अच्छी नहीं है अगर आप कुछ नया रिलेशनशिप मैनिफेस्ट करना चाहते हैं तो। इन that case also ये मैंने आपको साइड नोट दिया है, तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। अब यहाँ पे टेन ऑफ कप्स है और the emperor है। February में आप इमोशनली बहुत अच्छा फील करते हुए दिख रहे हैं, तो यहाँ पे आपकी एनर्जीज February में चेंज होते हुए दिख रही है, जहाँ पे आप टेन ऑफ कप्स फील कर रहे हैं। इमोशनल सेटिस्फैक्शन है टेन ऑफ कप्स। तो यहाँ पे इमोशनली हम थोड़ा सा ख़राब फील कर रहे थे क्योंकि खालीपन लग रहा था, तो इस खालीपन को आपकी लव लाइफ के बदलने के लिए यहाँ पे the emperor की एनर्जी है। The emperor again कोई ऐसा पर्सन आपकी लाइफ में दिख रहा है जिसे आपने पेडेस्ट्रियल पे रखा है, जो बहुत ही अच्छा पर्सन है, अबंडेंट है, दिखता अच्छा है, चार्मिंग पर्सनालिटी है, अपनी लाइफ में खुश है, सेल्फ लव इस पर्सन का बहुत अच्छा है और सेल्फ कॉन्फिडेंट ये पर्सन है। उसके साथ आप इमोशनली एक अच्छा टाइम स्पेंड करते हुए दिख रहे हैं February में। तो यस, यहाँ पे एकदम से आपकी एनर्जीज चेंज हो रही है और ये डेविल एनर्जी जो है ये चेंज होके इमोशनली आप सेटिस्फाई फील कर रहे हैं, बहुत ही अच्छा फील कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे फोर ऑफ सॉर्ड्स है और यहाँ पे किंग ऑफ पेंटिकल है। ओके, यहाँ पे किंग ऑफ पेंटिकल है और यहाँ पे फोर ऑफ सॉर्ड्स है। Four of swords three of swords के बा-, बाद की एनर्जी है, मतलब फोर ऑफ सॉर्ड्स हीलिंग की एनर्जी है।
और यहाँ पे आप पुराने हार्ट ब्रेक से हील करते हुए दिख रहे हैं या फिर पुराने पेन से हील करते हुए दिख रहे हैं। अगर आप डेलिबरेटली भी हील नहीं कर रहे हैं या अपनी हीलिंग के लिए कुछ भी स्टेप्स नहीं ले रहे हैं तो भी आपकी सोल ने इस हीलिंग को इनिशिएट किया है। तो February के मिड में आप इमोशनली बेटर फील करते हुए दिख रहे हैं, आप लव लाइफ में अपने बेटर पोजीशन पे हैं, आप अच्छा फील करते हुए दिख रहे हैं। एट the same time यहाँ पे किंग ऑफ पेंटिकल भी है, तो किंग ऑफ पेंटिकल कई बार ये बताता है कि आप किसी वर्गो, टॉरस या कैप्रिकॉन से डील कर रहे हैं, कन्या राशि से, वृषभ राशि से या फिर मकर राशि से। But at the same time ज़रूरी नहीं है कि आपके पर्सन का साइन वर्गो, टॉरस या कैप्रिकॉन हो। किंग ऑफ पेंटिकल ये बता रहे हैं कि लाइफ में आप सेटल्ड हैं और लव लाइफ में आप सेटल्ड फील कर रहे हैं, मतलब जो नेगेटिव इमोशंस पहले बॉदर कर रहे थे वो अभी बॉदर नहीं कर रहे हैं। हम हारमोनी में हैं अपनी लव लाइफ में, हम बेटर फील कर रहे हैं क्योंकि हमने हील कर लिया है you know पुरानी अनवांटेड सिचुएशन से। तो पहले स्टार्टिंग में, February के स्टार्टिंग में आपकी लव लाइफ में थोड़ी सी लैक मेंटालिटी दिख रही थी कि खालीपन है, कमी है, पता नहीं कभी लव लाइफ में कुछ अच्छा होगा या नहीं होगा। बट फॉर सम रीज़न किसी पर्सन के साथ आप टाइम स्पेंड कर रहे हैं या कुछ ऐसा हो रहा है आपकी लव लाइफ में कि आप अचानक से बहुत ज़्यादा हील्ड और बेटर फील कर रहे हैं। उसके बाद the hierophant और थ्री ऑफ पेंटिकल है। अगेन ये दोनों कार्ड बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव हैं। हमने यहाँ पे किंग ऑफ पेंटिकल देखा था, हम यहाँ पे थ्री ऑफ पेंटिकल देख रहे हैं और हायरोफेंट देख रहे हैं। आप February के मिड में या फिर एंड में किसी के साथ में एक ऐसा कनेक्शन फॉर्म कर रहे हैं लियोस, जो कनेक्शन आगे जाके बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा आपके लिए, because यहाँ पे थ्री ऑफ पेंटिकल की एनर्जी है। बेसिकली थ्री ऑफ पेंटिकल ट्रिनिटी, जो तीन एनर्जी है उनका आपस में मिल के एक इस्टेब्लिशमेंट क्रिएट करना बताती है। यहाँ पे जो तीन पेंटिकल है, एक एनर्जी आपकी है, एक आपके पर्सन की है और एक यूनिवर्स की है या डिवाइन की है। ओके, तो जब आप रेडी होते हैं, आपके पर्सन रेडी होते हैं और यूनिवर्स भी रेडी होते हैं या गॉड या जो भी आप उस डिवाइन एनर्जी को बोलते हैं, ये जब तीनों एनर्जी सेम पेज पे होती है, सेम पॉइंट में होती है, तीनों एनर्जी सेम चीज़ चाहती है, तो वहाँ पे थ्री ऑफ पेंटिकल की एनर्जी क्रिएट होती है। बेसिकली थ्री ऑफ पेंटिकल पहला पड़ाव होता है किसी स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट के आने का। तो अगर आप ऑलरेडी किसी पर्सन के साथ में रिलेशनशिप में हैं, ऑलरेडी किसी के साथ में रिलेशनशिप में हैं, बट पास्ट में छोटे मोटे झगड़े हुए हैं या पास्ट में आपकी लव लाइफ में कुछ प्रॉब्लम्स आई हैं, तो February मिड में या एंड में आप बहुत ही स्टेबल फील करेंगे। आपको समझ में आएगा कि ओके ये कनेक्शन स्ट्रॉन्ग हो रहा है धीरे धीरे करके, या फिर बॉन्ड हमारा बेटर हो रहा है एक दूसरे के साथ में। और अगर जो लोग भी सिंगल हैं, देयर इज़ अ चांस कि ऐसा हो सकता है कि आपकी लव लाइफ में कोई ऐसा पर्सन आए जिसके साथ में आपको अपना फ्यूचर दिखे। अगर आप, um, आपका ऑलरेडी ब्रेकअप हो गया है तो भी किसी पर्सन के साथ में आप, um, यहाँ पे एक स्टेबल कनेक्शन फॉर्म करते हुए दिख रहे हैं, because यहाँ पे हायरोफेंट है और हायरोफेंट बताता है कि डिज़ायर, You know जो डिज़ायर है आपकी वो लॉन्ग टर्म कमिटमेंट की है, किसी ऐसे रिलेशनशिप में आने की है जिसे सोसाइटी रिकॉग्नाइज करे, जैसे शादी, मैरिज, वेडिंग, इंगेजमेंट, <laughs> इन सब चीज़ों की। तो यहाँ तक आप पहुँचेंगे, बट February में एक छोटी सी शुरुआत होते हुए दिख रही है आप में से मोस्टली लोगों के लिए। बट ये बात बोलने से पहले हम इस चीज़ को इग्नोर नहीं कर सकते कि पास्ट में आपने कुछ बहुत ही ज़्यादा अनवांटेड इमोशंस को फील किया है और February के स्टार्टिंग में भी आप फील करते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे the magician है और उसके बाद टू ऑफ सॉर्ड्स है। बहुत ही वियर्ड सी एनर्जी है और ये एनर्जी वियर्ड क्यों है? अगेन uh, हम जनरल एनर्जीज डिस्कस कर रहे हैं, हर एक मैसेज हर एक के लिए नहीं होगा, बट स्टिल यहाँ पे मैजिशियन के साथ में टू ऑफ सॉर्ड्स आया है। आप में से कुछ लोग कंफ्यूज दिख रहे हैं अपनी लव लाइफ में। आप, आप में से कुछ लोग ना अम, अपनी लव लाइफ में इस चीज़ में कंफ्यूज हैं कि आपको किसको मैनिफेस्ट करना चाहिए या फिर आपको क्या प्रे करना चाहिए अपनी लव लाइफ के लिए। थोड़ा सा कन्फ्यूजन ये हो सकता है कि आपको समझ में नहीं आ रहा हो कि राइट पार्टनर कौन है आपके लिए। आ, कुछ लोगों को कन्फ्यूजन हो कि हमें पास्ट के पर्सन का वेट करना है कि नहीं, या फिर you know जिस पर्सन से मैं डील कर रही हूँ क्या वो पर्सन सही है मेरे लिए या सही नहीं है। तो you know अपनी खुद की प्रेयर्स को लेके थोड़े से कंफ्यूज दिख रहे हैं आप में से कुछ लोग कि क्या प्रे करना चाहिए, क्या सही है, किस चीज़ को अट्रैक्ट करूँ, किस चीज़ को मैनिफेस्ट करूँ, प्रे क्या करूँ यूनिवर्स से कि मुझे किस पर्सन, कौन सा पर्सन मुझे चाहिए। तो थोड़ा सा उस चीज़ को लेके कन्फ्यूजन दिख रहा है, बट I am sure कि विद टाइम आपका ये कन्फ्यूजन क्लियर हो जाएगा, बट ये कन्फ्यूजन आप फील कर सकते हैं। उसके बाद डेथ एंड रीबर्थ है और उसके बाद किंग ऑफ कप्स है। सी, डेथ और रीबर्थ, इस डेक में जो डेथ का कार्ड है उसे बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से एक्सप्लेन किया हुआ है। यहाँ पे सिर्फ डेथ नहीं है, यहाँ पे रीबर्थ भी है। और जो यूनिवर्स का लॉ है वो लॉ ऐसा है कि कोई भी एनर्जी कभी भी एंड नहीं होती है, हमेशा ट्रांसफॉर्म होती है। तो अगर आपने लव लाइफ में अपने एंडिंग्स देखी हैं, क्योंकि हमने यहाँ पे टेन ऑफ सॉर्ड्स देखा था, आप किसी एंडिंग से बाहर निकल रहे थे, तो अगर आपने कुछ अपनी लव लाइफ में एंडिंग्स देखी हैं तो न्यू बिगनिंग्स भी होंगी आपकी लव लाइफ में। और um, यहाँ पे एनर्जी आपकी लव लाइफ की इस महीने ट्रांसफॉर्म हो रही है। तो एक ट्रांजिशन वाले पीरियड में आप दिख रहे हैं। ट्रांजिशन वाला पीरियड मतलब कि ख़राब फील कर रहे थे तो अब अच्छा फील कर रहे हैं, ख़राब एनर्जीज में थे तो अब अच्छी एनर्जी में है, कुछ एंड हुआ था तो अब कुछ नया शुरू हो रहा है। तो एनर्जी आपकी ट्रांसफॉर्म हो रही है और इस ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एनर्जी के साथ में किंग ऑफ कप्स आया है। किंग ऑफ कप्स यहाँ पे आपका इमोशनल सेटिस्फैक्शन अगेन बता रहा है कि इमोशनली आप अच्छा फील कर रहे हैं, जो भी चेंजेस आ रहे हैं आपकी अपनी आपकी लव लाइफ में उसके लिए। तो पहले हो सकता है कि चेंजेस अच्छे नहीं लग रहे हों, बाद में कुछ ऐसी चीज़ें हुई कि आपको चेंजेस अच्छे लगने लगे। अब मल्टीपल कार्ड्स ऐसे आ रहे हैं जो हमें आपकी साइकोलॉजी बता रहे हैं February की लव लाइफ की, जहाँ पे आप बेटर फील करते हुए दिख रहे हैं। At the same time king of cups कैंसर, पाइसेस और स्कॉर्पियो की एनर्जी भी बताता है। तो there is a chance कि आपकी लाइफ में कोई कर्क राशि हो, मीन राशि हो या फिर वृश्चिक राशि हो, इसीलिए कार्ड आया हो। बट इमोशनली अच्छा फील कर रहे हैं लियोज आप, सेटिस्फैक्शन है यहाँ पे किसी तरीके का। उसके बाद यहाँ पे एस ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है और द लवर्स की एनर्जी है। सी यहाँ पे हमने देखा था कि आप थोड़े से कंफ्यूज हो रहे हैं और मैंने आपको बोला था कि विद टाइम आपको क्लैरिटी मिल जाएगी। दिमाग में कुछ क्लैरिटी मिलते हुए दिख रही है यहाँ पे। तो ये दोनों बहुत ही ज़्यादा अपोजिट कार्ड्स हैं। टू ऑफ सॉर्ड्स कन्फ्यूजन बताता है और एस ऑफ सॉर्ड्स दिमाग में आई हुई क्लैरिटी बताता है। तो February का ही एक ऐसा मंथ होगा जहाँ पे आपको थोड़ी सी क्लैरिटी मिलेगी अपनी लव लाइफ में, लव लाइफ की रियलिटी पता चलेगी जिसके साथ आप स्ट्रांगली कनेक्टेड हैं। आपको समझ में आएगा कि हमारा कनेक्शन कहाँ स्टैंड करता है, हमारा कोई फ्यूचर है या नहीं है, या फिर किसी पर्सन से रिलेटेड या अपनी लव लाइफ से रिलेटेड आपको क्लैरिटी मिलते हुए दिख रही है। कुछ चीज़ें क्लियर हो रही हैं जिसको लेके आप पास्ट में थोड़े से कंफ्यूज थे। उसके बाद यहाँ पे एट ऑफ वांड्स की एनर्जी है और व्हील ऑफ फॉर्चून की एनर्जी है। कुछ लाइफ चेंजिंग या लाइफ ट्रांसफॉर्मिंग कॉन्वर्जेशन आपकी किसी से February में होते हुए दिख रही है। मैं ये नहीं बता सकती एग्जैक्टली कि आपकी क्या बात हो रही है अपने पर्सन से या किसी पर्सन से, बट कुछ इम्पॉर्टेंट कम्युनिकेशन आने वाला है February में आपकी लाइफ में, जिससे आपकी ज़िंदगी का या लव लाइफ का एक पर्सपेक्टिव चेंज होगा। The wheel change of destiny बताता है और द व्हील बहुत ही पॉजिटिवली हमेशा पॉजिटिव टर्न लेता है। द व्हील आया है मतलब आपकी लव लाइफ की जो डेस्टिनी है उसमें पॉजिटिव चेंजेस आ रहे हैं। और एट ऑफ वांड्स बहुत ही स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन होना बताता है किसी पर्सन से। तो यहाँ पे किसी के साथ में आपका कम्युनिकेशन जो है वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रहा है लियोज, और उस स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन से आपकी लाइफ मेजर एक टर्न ले रही है। तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट हो सकता है। उसके बाद यहाँ पे टेन ऑफ पेंटिकल है और ओ my God, मुझे बहुत अच्छा लगता है जब ऐसी चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पे ten of pentacle, ten of pentacle the ultimate stability है लव लाइफ की। याद है हमने कहाँ से शुरू किया था? हमने कहाँ से शुरू किया था? मैं आपको टैरो रीडिंग्स ना थोड़ा सा डीप में समझाना चाहती हूँ। आजकल मेरा मन करता है कि आपको डीप में लेके जाऊँ एकदम, कि आप लोग टैरो रीडिंग में डीप डाइव करें, you know. सो हमने कहाँ से शुरू किया था? हमने थ्री ऑफ पेंटिकल से शुरू किया था। जब हमने थ्री ऑफ पेंटिकल देखा था तो मैंने आपको बताया था कि ये शुरुआत है, सिर्फ एक स्टेबल कनेक्शन की शुरुआत है। ये स्टेबल कनेक्शन नहीं है बट शुरुआत है। अभी आपकी लाइफ कहाँ पे जा रही है? ये थ्री ऑफ पेंटिकल है और ये टेन ऑफ पेंटिकल है। टेन, टेन ऑफ पेंटिकल मतलब जो आपने यहाँ पे शुरू किया था, आप फाइनली आप अपने डेस्टिनेशन पे पहुँच रहे हैं। फैमिली है, कमिटमेंट है, आपका पार्टनर है और लाइफ सेट है या सेटल्ड है। तो आपकी लाइफ उस डायरेक्शन में जा रही है जहाँ पे बहुत ज़्यादा आपकी लाइफ you know एक सेटल्ड जगह पे पहुँचेगी, लव लाइफ सेटल्ड जगह पे पहुँचेगी। और यहाँ पे फोर ऑफ वांड्स है। फोर ऑफ वांड्स, um, अगेन बताता है सोल कनेक्शन, वेडिंग, एंगेजमेंट। तो मेरे ख्याल से ये सब चीज़ें आपकी लाइफ में आ रही हैं। अगर आपने कमिटमेंट का बहुत टाइम से वेट किया है, अगर आपने स्टेबिलिटी का बहुत समय से वेट किया है, अगर डेविल एनर्जी ने आपको अपनी लाइफ में परेशान किया है, तो यहाँ पे, अम, आपकी लव लाइफ एक टर्न लेगी। एंड do remember कि ये छोटी-छोटी सी शुरुआत है जो हमें इस पॉजिटिव आउटकम तक लेके जा रही है। शुरुआत हमेशा छोटी सी होती है, फिर छोटी-छोटी शुरुआत आगे जाके उस बड़े कमिटमेंट में टर्न लेती है। तो थोड़ा सा पेशेंस ज़रूर रखिएगा through out the process, but आपको ग्लिम्स मिलने शुरू हो जाएंगे अपनी लव लाइफ में, पॉजिटिविटी आपको दिखनी शुरू हो जाएगी, क्लैरिटी मिलनी शुरू हो जाएगी और शायद आप अपने अल्टीमेट सोलमेट से मिल लें इस महीने, कुछ लोगों के लिए हो सकता है, या फिर you know कुछ तो हो रहा है जो लाइफ ट्रांसफॉर्मिंग है आपके लिए February में। सो ओके, अभी हम नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं आपकी रीडिंग पे और के और रीडिंग के पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर या आउटकम को डिस्कस करते हैं। इसी रीडिंग में, इसी पार्ट में हम आपके पर्सन की फीलिंग्स को भी देखेंगे आपके लिए कि वो आपके लिए एग्जैक्टली क्या फील करते हैं। ओके, यहाँ पे डेथ की एनर्जी है, डेथ की एनर्जी दोबारा से आई है, तो यहाँ पे भी डेथ था, यहाँ पे इस रीडिंग में भी आपके डेथ आया है, डेथ को क्रॉस किया है टू ऑफ पेंटिकल ने। ओके, तो टू ऑफ पेंटिकल हमारा थोड़ा सा कंफ्यूजन बता रहा है, जैसे हमने टू ऑफ सॉर्ड्स को देखा था, राइट। चलिए और क्या हो रहा है यहाँ पे, क्वीन ऑफ पेंटिकल है। हम्म, okay, give me a moment. See, ten of pentacle भी दोबारा से आया है। अभी हम जस्ट टेन ऑफ पेंटिकल के बारे में बात कर रहे थे यहाँ पे, right. So good cards, good energies, right. Okay, यहाँ पे the hermit है। What else is going on? Wow, amazing. Okay, अभी अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको एकदम क्लियर क्लियर मैसेजेस दूं तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक और डीप में मैसेजेस दूंगी। Just give me a moment. Okay, तो सबसे पहले जो एनर्जी है वो डेथ की एनर्जी है। डेथ की एनर्जी आपके प्रेजेंट मोमेंट में आई है। तो डेथ की एनर्जी प्रेजेंट मोमेंट में आना मतलब कि अ, कुछ एंड हुआ है लाइफ में, कुछ ख़त्म हुआ है, कुछ एंडिंग्स आपने देखी हैं और इस एंडिंग, चाहे एंडिंग टेम्प्रेरी हो चाहे एंडिंग परमानेंट हो, इस एंडिंग के बाद में ना थोड़ा सा जगलिंग आई है आपकी लाइफ में, कंफ्यूजन क्रिएट हुआ है आपकी लाइफ में।
और कुछ एंड हुआ, उसके बाद थोड़ा सा कन्फ्यूजन लव लाइफ में क्रिएट हो गया कि अब क्या करें, आगे क्या होगा, आगे क्या चूज़ करना है, you know आगे क्या सही डायरेक्शन होगा। और एंडिंग का रीज़न भी जगलिंग हो सकता है कि आपके पर्सन जगल कर रहे हो। आप जगलिंग का मतलब क्या होता है? जब जगलिंग का स्ट्रेट अवे मतलब होता है कि या तो आप दो पर्सन में कंफ्यूज हैं या फिर दो रास्तों में कंफ्यूज हैं। हो सकता है इसलिए कंफ्यूज हों कि किसी का वेट करें या ना करें, मूव ऑन कर लें या फिर क्या करें, ये कंफ्यूजन हो सकता है। या फिर आपके पास दो ऑप्शंस हों, उसका कंफ्यूजन हो सकता है आपको। तो कोई एंडिंग आई, एंडिंग ने कोई कन्फ्यूजन को क्रिएट किया लव लाइफ में। उसके बाद में हम आ गए क्वीन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी में। और देखिए क्वीन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी यहाँ पे अगेन मल्टीपल सिनेरियोज बताती है। हो सकता है कि ये एंडिंग आपके पर्सन की फैमिली के कारण आई हो, या फिर आपकी पर्सन की फैमिली में कोई थोड़ा सा कनिंग इंसान है उसकी वजह से आई हो, इसीलिए भी क्वीन ऑफ सॉर्ड्स हो सकता है कि यहाँ पर हो। But at the same time queen of swords कभी-कभी हमारा क्लोज्ड हार्ट चक्रा भी बताती है कि कुछ एंडिंग हमने एक्सपीरियंस की, अब हमारा हार्ट ओपन नहीं हो रहा है नए कनेक्शन के लिए, या फिर अब किसी पे ट्रस्ट करना मुश्किल हो रहा है, थोड़ा सा होपलेस जोन में हम आ गए हैं। तो कई बार क्वीन ऑफ सॉर्ड्स ये भी बताता है। अब यहाँ पे आपके जो स्ट्रेंथ में जो चीज़ आई है, अच्छा सबसे पहले अच्छी चीज़ बताती हूँ। यहाँ पे कोई पर्सन आपकी लाइफ में दिख रहा है जो आपके लिए नाइट ऑफ कप्स फील कर रहा है, मतलब कोई पर्सन है जो आपको कुछ ऑफर देना चाहता है, जो आ, आपकी तरफ रोमांटिक फीलिंग्स रखता है और अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करना चाहते हैं। पर्सन February में आपकी लाइफ में दिख रहा है। इस इस पर्सन के लिए हम और कार्ड्स निकालेंगे कि ये पर्सन कौन है, बट उसके पहले मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताती हूँ। आपकी स्ट्रेंथ में या फिर आपके कोर्स ऑफ एक्शन में आपको क्या करना चाहिए, उसमें नाइन ऑफ सॉर्ड्स आया है। और नाइन ऑफ सॉर्ड्स इस बार ये नहीं बता रहा है कि आपको क्या करना चाहिए, इस बार ये बता रहा है कि आपको क्या नहीं करना चाहिए। यहाँ पे यूनिवर्स का मैसेज आपकी लव लाइफ के लिए ये है कि आप बहुत ही ज़्यादा टेंशन ले रहे हैं, आप बहुत शायद बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो गए हैं, आपको इस नेगेटिविटी से निकलना है और लाइफ में थोड़ी सी होप और एक्साइटमेंट आप को ढूंढनी है। जस्ट because past में आपकी लव लाइफ में कुछ ख़राब चीज़ें हुई हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि आप प्यार डिज़र्व नहीं करते या फिर प्यार आपको मिलेगा नहीं। ये बिल्कुल इस स्टेट ऑफ माइंड से थोड़ा सा निकल जाए, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस दिख रहा है अपनी लव लाइफ को लेके, अपनी मैरिड लाइफ को लेके, किसी ना किसी चीज़ को लेके। आपको ऐसा लग रहा है कि अब शायद से कोई ऐसा पर्सन मिलेगा नहीं जिसके साथ में आप you know strongly feelings रख पाएँ, या फिर कुछ तो नेगेटिव थॉट प्रोसेस है। कोर्स ऑफ एक्शन February में ये है कि अपने आप को थोड़ा सा पॉजिटिव करना है। इवन दो February में ही कुछ चीज़ें ऐसी होते हुए दिख रही हैं जो जो आपके इस स्टेट ऑफ माइंड को चेंज करेंगी, बट स्टिल अभी यहाँ पे पास्ट में हम देखें तो यहाँ पे व्हील ऑफ फॉर्चून है। किसी कनेक्शन में आप बहुत ज़्यादा एफर्ट लगा रहे थे, टाइम दे रहे थे, एनर्जी, पैसा, पता नहीं क्या क्या आपने इन्वेस्ट किया था, बट, uh, अगेन कुछ डेस्टिनी ने ऐसा रोल प्ले किया कि चीज़ें उस हिसाब से नहीं हुई जिस हिसाब से आप चाहते थे। तो आप में से कुछ लोग ऐसे भी हो सकते हैं जो, uh, इस सिचुएशन में हो कि आपका और आपके पर्सन के बीच में हो सकता है प्रॉब्लम आप दोनों की वजह से नहीं आई हो, किसी डेस्टिनी की वजह से आई हो, या फिर कुछ ऐसी सिचुएशन क्रिएट हो गई हो कि प्रॉब्लम आई हो, because आप डेस्टिनी को काउंट कर रहे हैं। आपका पर्सपेक्टिव ऐसा दिख रहा है कि शायद हमारी किस्मत में ही नहीं था कि ऐसा हो, या फिर हमारी किस्मत ख़राब है, समवॉट you know ऐसी आपकी फीलिंग्स दिख रही है। अभी आपकी लव लाइफ में the moon दिख रहा है। The moon uncertainties को बताता है कि आप थोड़ा सा फियरफुल फील कर रहे हैं अपने फ्यूचर को लेके, एंड I guess यहाँ पे भी आप थोड़ा सा उसी को लेके टेंशन ले रहे थे, you know कि ओके आगे क्या होगा, मेरी लव लाइफ में कुछ अच्छा है या नहीं है, you know. तो the moon आपका थोड़ा सा डर बता रहा है और, अ, इल्यूजन भी बता रहा है। The moon illusion ऐसे बताते हैं कि हम इतने ज़्यादा नेगेटिव हो गए हैं, हम इतने ज़्यादा डर में हैं कि हम अपने लिए कुछ पॉजिटिव सोच नहीं पा रहे हैं। अब इस डर की इंटेंसिटी आप सब में, सबके लिए अलग-अलग होगी। आपके होप्स में क्या है, किस चीज़ को आप होप कर रहे हैं, आप स्टेबिलिटी होप कर रहे हैं, आप होप क्या है आपके अंदर। होप ये है कि मेरी फैमिली हो या कमिटमेंट हो मेरी लाइफ में, एक लविंग फैमिली, हारमोनियस कनेक्शन, इन सब चीज़ों का आप होप कर रहे हैं। अगर फ्यूचर में हम देखें कि फ्यूचर में ये आपके थर्टी डेज़ बाद का फ्यूचर है, ओके, और ये आपका लॉन्ग टर्म फ्यूचर दिख रहा है, um, दो महीने बाद या तीन महीने बाद। तो यहाँ पे थ्री ऑफ वांस की एनर्जी है और एट ऑफ कप्स की एनर्जी है। आप किसी चीज़ से डिटैच हो रहे हैं फ्यूचर में या किसी चीज़ से कम्प्लीटली मूव ऑन कर रहे हैं। अब मूव ऑन करना या डिटैच होना ये भी हो सकता है कि आप अपने माइंडसेट से मूव ऑन कर रहे हैं। ये जो माइंडसेट है आपका कि ओके मुझे कोई मिल नहीं सकता या फिर शायद मैं डिज़र्विंग नहीं हूँ या फिर मेरी लाइफ में कोई लिखा हुआ नहीं है, उस माइंडसेट से आप निकल रहे हैं और एक बेटर माइंडसेट की तरफ जा रहे हैं जहाँ पे आप पॉजिटिव हैं और अपने ट्रू सोलमेट का या फिर कमिटमेंट आने का वेट कर रहे हैं। तो जहाँ पे हमने पास्ट में डर देखा है, अभी करंट सिचुएशन में हम डर देख रहे हैं या फिर हम ओवर थिंकिंग देख रहे हैं, तो अभी नेक्स्ट थर्टी डेज़ में क्या हो रहा है, कुछ ऐसी चीज़ें हो रही हैं कि आपका माइंडसेट पॉजिटिव हो गया है। या तो आप खुद पॉजिटिव माइंडसेट में आ गए हैं या फिर लाइफ ने कुछ ऐसी चीज़ें दिखाई हैं कि अब आप पॉजिटिव फील करने लग गए हैं। तो पहली चीज़ आपकी लव लाइफ के फ्यूचर में ये होगा कि आपको क्लैरिटी मिलेगी। जैसे यहाँ पे एक कन्फ्यूजन था हमें, तो आपको क्लैरिटी मिलेगी कि अभी क्या करना है। उसके बाद आपका स्टेट ऑफ माइंड थोड़ा पॉजिटिव होगा because बहुत सारी चीज़ों को आप let go कर रहे हैं और कम्प्लीटली अपने ट्रू सोलमेट का या फिर उस पर्सन का वेट कर रहे हैं जहाँ पे जिनके साथ में आप इस एनर्जी को क्रिएट करेंगे। अगर हम आउटकम में देखें तो थोड़ा समय अकेले बिताने के बाद, थोड़ा समय अपनी लाइफ पे, अपनी स्पिरिचुअलिटी पे फोकस करने के बाद फाइनली आपकी लव लाइफ की विश पूरी हो रही है। Do remember कि आपकी लव लाइफ में हर्मिट एग्जिस्ट करता है।
और हर्मिट आपकी विश फुलफिलमेंट के साथ में आया है, मतलब जो आप यहाँ पे फैमिली का ड्रीम देख रहे थे वो ज़रूर आपका फ्यूचर में पूरा होगा, बट उसके पहले एक फ़ेज़ ऐसा आएगा जहाँ पे आप बहुत सारा टाइम खुद को देंगे, अपनी स्पिरिचुअलिटी को देंगे, खुद के करियर को देंगे या अपने ऊपर फोकस करेंगे। तो एक फ़ेज़ कुछ महीनों का ऐसा भी आता हुआ दिख रहा है जहाँ पे पूरा फोकस खुद के ऊपर होगा और लव लाइफ पे थोड़ा सा कम फोकस होगा। अब ये सारी अच्छी चीज़ें होते हुए दिख रही हैं, बट यहाँ पे कमाल की बात यह है कि यहाँ पे नाइट ऑफ कप्स आया है। अब I want to सी कि ये नाइट ऑफ कप्स वाला पर्सन कौन है, और मैं इस डेक को बहुत ही अच्छे से थोड़ा सा शफल करना चाहती हूँ सो that इस पर्सन की एनर्जीज हम डीप में थोड़ी सी जान सकें या निकाल सकें। So give me some time. Obviously मैं कट कर दूंगी शफलिंग के पार्ट को, but I am gonna shuffle this really nicely. Okay, let's go Leos, let's see ये पर्सन कौन है और क्या चाह रहा है आपसे। ओके, ये पर्सन द ओके, ये पर्सन द लवर है, ये person the wheel of fortune है, ये person oh my god, oh my god, oh my god, ये पर्सन द स्ट्रेंथ है, टेम्परेंस है। ओ my goodness, oh my goodness, oh my goodness, इतने इतने सारे पॉजिटिव कार्ड्स एक साथ देख के बहुत ही ज़्यादा खुशी होती है। हम्म, तो दिस पर्सन इज़ समवन जो आपको February में स्टॉक करते हुए दिख रहा है, um, आपका सोशल मीडिया चेक कर रहा है, आपके बारे में जानने की कोशिश कर रहा है, समझने की कोश-, कोशि-, अ, कोशिश कर रहा है। <laughs> सो यहाँ पे ये पर्सन हाईली इंटरेस्टेड है पेज ऑफ सॉर्ट्स से, और पेज ऑफ सॉर्ट्स की एनर्जी, um, you know stalking की एनर्जी होती है, पॉजिटिवली स्टॉकिंग, मतलब कि इन सिंपल वर्ड्स कोई पर्सन आप पे रिसर्च कर रहा है। ओके, अभी यहाँ पे, um, दो एनर्जीज़ हैं, ओके, और दो एनर्जीज़ क्या है? पहले तो हमने नाइट ऑफ कप्स देखा था कि पर्सन कुछ फीलिंग्स रखता है आपके लिए और अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने की कोशिश करेगा February में। यहाँ पे द लवर्स हैं, मतलब कि ये पर्सन आपके लिए द लवर्स फील करता है, स्ट्रॉन्ग लव है इस पर्सन का आपके लिए, स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है यहाँ पे। मेरे ख्याल से आप में से कुछ लोग हो सकता है कि इस पर्सन के साथ में फ्रेंडशिप में हो, बिकॉज टू ऑफ कप्स जब आता है तो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बताता है, जो कि ज़रूरी नहीं है कि हमेशा रोमांटिक हो। You know two of cups मतलब हम किसी पर्सन को बहुत ज़्यादा अच्छे से अंडरस्टैंड कर रहे हैं, हम किसी, हम किसी के साथ किसी पे इतना ज़्यादा ट्रस्ट कर रहे हैं कि हमारी लाइफ में कुछ भी हो रहा है तो हम इस पर्सन से शेयर कर रहे हैं, हम बातें कर रहे हैं। बहुत ही लविंग, बहुत ही प्यारा सा ये कनेक्शन आपका इस पर्सन के साथ दिख रहा है। बट बिकॉज यहाँ पे टू ऑफ कप्स है तो मुझे लग रहा है कि आप में से कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं जो इस पर्सन के साथ में अभी फ्रेंडशिप वाले फेज़ में हो, बट ये पर्सन फॉर श्योर आपके लिए द लवर्स फील करता है। अब यहाँ पे हमने व्हील ऑफ फॉर्चून देखा है, wheel of fortune third time आपके लिए आ, आ, आया है। ओ my god, I started fumbling. जब मैं ज़्यादा बोल, बोल लेती हूँ तो फंबल करने लगती हूँ। I am sorry about that.
बट जनरल, अ, जब मैसेजेस आपके देख रहे थे उसमें भी व्हील ऑफ फॉर्चून देखा था, पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर देख रहे थे तो उसमें भी व्हील ऑफ फॉर्चून देखा है, इस पर्सन की फीलिंग्स में भी व्हील ऑफ फॉर्चून देखा है। तो फॉर श्योर डेस्टिनी में आप दोनों का मिलना लिखा हुआ है। अगर आप इस पर्सन से अभी मिले नहीं भी हैं तो पर्सन बहुत जल्दी आपकी लाइफ में आएगा, या फिर हो सकता है आप मिल चुके हो इस पर्सन से। तो यहाँ पे डेस्टिनी में फॉर श्योर आप दोनों का मिलना लिखा हुआ है और डेस्टिनी कुछ रोल प्ले कर रही है जिससे कि आप दोनों कनेक्ट हो सके, you know. अब यहाँ पे स्ट्रेंथ की एनर्जी है। यहाँ पे स्ट्रेंथ की एनर्जी सिंपली इसीलिए आई है क्योंकि स्ट्रेंथ आपको रिप्रेजेंट करता है। स्ट्रेंथ लियोस का कार्ड होता है, तो लियोस आप इस पर्सन की एनर्जी फील्ड में बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांगली दिख रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांगली आप दिख रहे हैं। अ, तो बहुत ज़्यादा ये सोच रहा है आपके बारे में। ओ my God, मुझे एक बात याद आई है जो मुझे आप लोगों से बोलनी है। गाइज लिसन, अगर आप क्रॉस वॉच कर रहे हैं तो मतलब आप किसी पर्सन को पसंद करते हैं और वो पर्सन leo साइन है और उसके साथ पास्ट में कुछ गड़बड़ हो चुकी है आपकी और आप ये सारे कार्ड्स देख के ट्रिगर हो रहे हैं, तो this is not how it works. Energies कई बार इंटरचेंजेबल भी होती हैं। तो अगर आप leo आपके पर्सन रह चुके हैं या पर्सन हैं, उनके लिए आप रीडिंग देख रहे हैं और कुछ चीज़ों ने आपको ट्रिगर कर दिया, क्योंकि कल मैंने पता नहीं किस साइन का रीडिंग, किस साइन की रीडिंग अपलोड की थी, I guess मैंने वर्गो या कैंसेरियंस की दोनों की रीडिंग अपलोड की थी और उसमें किसी ने मेरे को चार पाँच छः सात कमेंट्स लिखे थे, अच्छा मेरा पर्सन अब किसी और पर्सन में इंटरेस्ट ले रहा है। This is not how it works, okay. हमेशा जब आप क्रॉस वॉच करते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि ये आपके पर्सन की एनर्जी हो, कई बार आपकी एनर्जीज भी आ सकती है, ओके। तो क्रॉस वॉच करते टाइम पे ट्रिगर मत होइए, ओके। मैं ट्रिगर मत होइए यार बोलने वाली थी, फिर मुझे लगा कि ये इन इनअप्रोप्रिएट है फॉर श्योर। <laughs> सो यहाँ पे टेम्परेंस है। टेम्परेंस, um, हम बत-, सॉरी जिसका भी फ्लो मैंने ख़राब किया है यहाँ पे उसके लिए। सो टेम्परेंस यहाँ पे बता रहा है कि आप ये दो कप्स हैं, एक आप हो, एक ये पर्सन है, और यहाँ पे कप्स हमने बहुत सारे देख लिए हैं। यहाँ पे टू ऑफ कप्स था और यहाँ पे टेम्परेंस था। सी अब ये टेम्परेंस क्या बताता है ना कि ये पर्सन क्या करने की कोशिश कर रहा है ना कि आप दोनों के डिफरेंसेस अलग हो, आप लोगों के डिफरेंसेस ख़त्म हो जाए और आप दोनों सेम पेज पे आ सकें या फिर इक्वल, इक्वल फीलिंग्स एक दूसरे के लिए रख सकें। Because ये, ये पर्सन आपके लिए टेम्परेंस फील कर रहा है, मतलब एफर्ट लगाना चाहता है कि आप दोनों की कंपैटिबिलिटी और अंडरस्टैंडिंग और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो। कई बार टेम्परेंस ये भी बताता है कि कोई ऐसा पर्सन है जिस, आ, जिस आपका और इसका हो सकता है कि बहुत ही अलग बैकग्राउंड हो, मेंटालिटी अलग हो, सोच अलग हो, अलग-अलग शहरों में रहते हों, फैमिली बैकग्राउंड अलग हो, लाइफस्टाइल अलग हो, तो ये पर्सन कोशिश करेगा कि आपको वो कंफर्ट जोन दे सके या फिर एक कंपैटिबिलिटी आपके साथ में क्रिएट कर सके। दो कप हैं, टोटली अलग-अलग हैं और उनका पानी मिक्स हो रहा है टेम्परेंस में, मतलब ये पर्सन कोशिश कर रहा है कि आपको बेटर तरीके से अंडरस्टैंड कर सके, आपकी लाइफ को बेटर तरीके से अंडरस्टैंड कर सके, और इसीलिए पर्सन आपको स्टॉक भी कर रहा था।
बट यहाँ पे इस पर्सन को ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा एक्शन अभी नहीं ले रहा है आपके टूवर्ड्स। फोर ऑफ सॉर्ड्स ये होता है कि लैक ऑफ एक्शन, एकदम तुरंत ये पर्सन आपके टूवर्ड्स एक्शन नहीं लेगा, तुरंत आपको एक्सप्रेस नहीं करेगा कि क्या फील कर रहा है, क्योंकि ये पर्सन कहीं पे स्टक है। अब स्टक होने का रीज़न ये भी हो सकता है कि आप रेडी नहीं हैं इस कनेक्शन के लिए, आपकी लाइफ में कुछ चल रहा है और आप ये पर्सन आपको देख रहा है और इस पर्सन को लग रहा है कि शायद से लियो अभी रेडी नहीं है। तो थोड़ी सी स्टकनेस के कारण जो एक्शन लेना है, मतलब दिल और दिमाग में जो चल रहा है वो बातें अलग है, बट जो एक्शन लेना है ये पर्सन एक्शंस थोड़े से कम ले रहा है। और यहाँ पे एस ऑफ पेंटिकल है, बट इस पर्सन का डिज़ायर है आपको पेंटिकल देना। पेंटिकल देना मतलब कि यहाँ पे इमोशंस तो रख रहा है ये पर्सन आपके लिए बहुत ज़्यादा, बट अल्टीमेटली आपको पेंटिकल देना चाहता है। और पेंटिकल के बारे में आज आपने क्या सीखा है? हम्म? तो हमने यहाँ पे थ्री ऑफ पेंटिकल देखा था, कहाँ गया थ्री ऑफ पेंटिकल कार्ड? एनीवेज यहाँ पे हमने ये पेंटिकल है, ये पेंटिकल है, थ्री ऑफ पेंटिकल भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया था। यहाँ पे पेंटिकल, तो पेंटिकल अल्टीमेटली परमानेंट कनेक्शन होता है, लाइफ टाइम का कनेक्शन होता है। तो पर्सन ये सीख कर रहा है। ओके सो ओके, अब यूनिवर्स के मैसेजेस देखते हैं आपकी लव लाइफ के लिए। उसके बाद मैं आपको ये बताऊंगी कि यहाँ पे कौन-कौन से साइंस हैं और उसके बाद हम अल्फ़ाबेट्स भी देखेंगे कि अ, अ, ओके, तो अल्फ़ाबेट्स जब हम देखेंगे तो आपके पर्सन के नाम के लेटर्स मिल सकते हैं या फिर आपके पर्सन का पूरा नाम आपको मिल सकता है। वो एक फर्दर कंफर्मेशन होगा कि रीडिंग आपकी है। ओ my God, I am sorry. और इस रीडिंग से कोई भी वैल्यू मिली होगी तो पहले ही मैं आपको बता रही हूँ कि लाइक कर दीजिए। Okay, so let go of control issues. अपनी लाइफ को कंट्रोल करने की कोशिश मत करिए, स्पेशली अपनी लव लाइफ को। कुछ नेचुरली आपकी डेस्टिनी करने की कोशिश कर रही है आपकी लाइफ में। ओके, कुछ नेचुरली अनफोल्ड हो रहा है। अब ये रीडिंग देखने के बाद भी अगर आपको पता है कि कोई पर्सन आपको पसंद करता है और क्रश करता है और आपको उसकी फीलिंग्स समझ में आ रही है, तो ऐसा नहीं कि आप तुरंत जाके उसको कॉल या मैसेज कर दो, you know, ऐसा नहीं करना है। चीज़ों को नेचुरली अनफोल्ड होने दीजिए। ओके, नेचुरली आपकी डेस्टिनी आपको राइट ट्रैक पे ले जा रही है अपनी लव लाइफ में। Your destiny is taking time. आपको क्या करना है, आपको टेंशन कम लेनी है, अपनी हीलिंग पे फोकस करना है और मैनिफेस्टेशन पे फोकस करना है, अपनी अफर्मेशंस पे और, um, you know इन सब ग्रैटिट्यूड पे, इन सब चीज़ों पे फोकस करिए अगर आप कुछ एक्शन लेना चाहते हैं तो। बाकी चीज़ें नेचुरली अनफोल्ड होने हो रही हैं। ओके, आप किसी से फ्लर्ट करते हुए दिख रहे हैं फॉर श्योर February के मंथ में। तो February मिड में जो एनर्जीज चेंज हो रही थी, मेरे ख्याल से, uh, इसी लेवल पे आप जा रहे हैं जहाँ पे आप फ्लर्ट कर रहे हैं। आप में से कुछ लोगों के लिए आपके और आपके पर्सन के बीच में रिलीजियस फैक्टर्स या इश्यूज हो सकते हैं। ओके, हनीमून पीरियड दिख रहा है। अब हनीमून मतलब ज़रूरी नहीं है कि शादी के बाद का हनीमून हो। हनीमून पीरियड मतलब कि एक ऐसा टाइम आप स्पेंड करते हुए दिख रहे हैं किसी पर्सन के साथ में। जो केयर फ्री टाइम होता है ना, स्पेशली जब रिलेशनशिप की शुरुआत का टाइम होता है, जब सब कुछ हम केयर फ्री होते हैं और हमें मज़ा आ रहा होता है, हम बातें कर रहे होते हैं, तो आप में से कई सारे लोग February में ये एक्सपीरियंस करेंगे। उसके बाद है को डिपेंडेंसी। को डिपेंडेंसी से आपको बच के रहना है। को डिपेंडेंसी आपके लिए बहुत बार आता है लियोस। को डिपेंडेंसी का सिंपल लैंग्वेज में अगर मैं आपको एक्सप्लेन करूँ तो हमेशा याद रखना कि आपकी लव लाइफ आपकी इस पूरी ज़िंदगी का एक पार्ट है, आपकी पूरी ज़िंदगी नहीं है। ये लेसन शायद से आपको बहुत बार अपनी लव लाइफ में मिला होगा और ये लेसन्स रिपीट हो सकते हैं, तो इनका ध्यान रखिएगा कि आपकी खुद की एक इंडिविजुअलिटी होना चाहिए, आपका करियर होना चाहिए, आपका खुद का एक फ्रेंड सर्कल होना चाहिए, आपके खुद के ड्रीम्स और विशेस होना चाहिए apart from your love life. किसी को भी लव लाइफ में किसी के भी साथ में कनेक्टेड हूँ तो अपना सब कुछ उस पर समर्पित नहीं करना है, खुद की भी एक लाइफ रखनी है। ओके, ये बेसिकली कोडिपेंडेंसी ये होता है कि हमारी लाइफ का सारा मूड उस सिंगल पर्सन पे डिपेंडेंट है कि कैसे वो हमसे बिहेव कर रहा है, कैसे हमसे बातें कर रहा है। तो किसी भी रिलेशनशिप में रहते टाइम कोडिपेंडेंसी से बच के रहना है। और यस, उसके बाद में हार्ट टू हार्ट कॉन्वर्जेशन, तो किसी पर्सन से आपकी हार्ट टू हार्ट कॉन्वर्जेशन होते हुए दिख रही है। बहुत ही ऐसा बहुत ही सिमिलर मैसेजेस है। रिट्रीट भी ऐसा बता रहा है कि आप February का कुछ टाइम ऐसा होगा कि आप बहुत ही ज़्यादा किसी के साथ में टाइम स्पेंड करेंगे, चाहे आप मैसेजेस में करें या कॉल्स में करें, कंटिन्यूसली आपकी बातें होते हुए दिख रही हैं और मैसेजेस एक्सचेंज होते हुए दिख रहे हैं। ओके, उसके बाद है this could be the one, this could be the one, ये बता रहा है कि आप में से कुछ लोगों के लिए ये एक्चुअली आपका the one हो सकता है, एक्चुअली आपका सोलमेट हो सकता है जिससे आप बातें कर रहे हैं। तो there is a chance, okay, this could be the one. अब मैं आपको बताती हूँ कि यहाँ पे कौन-कौन से साइंस आए हैं। Do remember कि हमने बहुत सारे कार्ड्स को यूज़ किया है, तो यहाँ पे सारे साइंस हैं, आपके पर्सन किसी भी साइन के हो सकते हैं, बट स्टिल हम मेजर एनर्जीज़ को डिस्कस करते हैं जो हमें यहाँ पे दिख रही है। यहाँ पे कैप्रिकॉन स्ट्रॉन्ग है, मकर राशि है यहाँ पे, यहाँ पे स्कॉर्पियोज स्ट्रॉन्ग है, वृश्चिक राशि है, यहाँ पे जेमिनाई स्ट्रॉन्ग है, मिथुन राशि है, वर्गोज स्ट्रॉन्ग है, कन्या राशि है, पाइसिस स्ट्रॉन्ग है, मीन राशि है, सैजिटेरियस कई बार आ चुके हैं, तो यहाँ पे धनु राशि है, यहाँ पे जेमिनाई भी रिपीट हो रहे हैं बार बार, तो यस यहाँ पे मिथुन राशि है। उसके बाद बहुत बार हमें, अम, बहुत बार हमें वर्गोस देखने को मिल गए हैं, तो कन्या राशि फिर से रिपीट हुई है। आपके पर्सन भी लियोज हो सकते हैं क्योंकि यहाँ पे लियोज बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं। उसके बाद में कैप्रिकॉन फिर से रिपीट हुए हैं और स्कॉर्पियोस फिर से रिपीट हुए हैं। और उसके बाद यहाँ पे एरीज बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रहे हैं, मेष राशि, कैंसेरियंस दिख रहे हैं, कर्क राशि। ओके, तो सारे साइंस हैं, बट जो बहुत ही एक्स्ट्रा स्ट्रॉन्ग एनर्जी जो दिख रही थी वो मैंने आपको बता दी है। What I am I doing, चलिए अब अल्फ़ाबेट देखते हैं।
आपके पर्सन की मुस्टैश हो सकती है या आपकी हो सकती है। ओके, we have Libra, तुला राशि आए हैं यहाँ पे, तुला राशि फिर से आए हैं। लियोज आप खुद आए हैं तो आपके पर्सन भी leo हो सकते हैं। We have the letter C and R and T T I A A H E G L O I Y R L I W G and E. तो ये सारे लेटर्स हैं मेरे प्यारे Leos. Take good care of yourself, hit the like button and I will see you next time. Bye.